अगर आप भी एक किसान हैं और आप 17वीं किस्त का इंतजार कर रहे हैं तो दोस्तों यह जानकारी आपके लिए है। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि 17वीं किस्त आपको दो हज़ार रुपये की मिलेगी या फिर चार हज़ार रुपये की किसानों के अकाउंट में ट्रांसफ़र की जाएगी। क्योंकि दोस्तों कई मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि किसानों को जो किस्त मिलने वाली है वह चार हज़ार रुपये ट्रांसफ़र होगी। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपका जो डाउट है वह क्लियर करने जा रहे हैं कि इस बार सरकार द्वारा आपको दो हज़ार रुपये मिलेंगे या फिर सीधे आपके बैंक अकाउंट में चार हज़ार रुपये ही ट्रांसफ़र किए जाएंगे। दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में जाकर यह जरूर बताइएगा कि आप किस राज्य से प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana का लाभ ले रहे हैं, ताकि हम आपको आपके राज्य की जानकारी भी दे सकें कि आपको किस प्रकार से सरकार लाभ दे रही है। देखिए, देश में कई तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं। इसी में से एक सबसे लोकप्रिय योजना प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana है। आपको बता दें कि इस योजना में हर साल किसानों को छह हजार रुपये ट्रांसफर किए जा रहे हैं। हालांकि कई मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यह भी बताया जा रहा है कि जो सरकार द्वारा छह हजार रुपये ट्रांसफर किए जा रहे हैं, इसको सरकार बढ़ा भी सकती है या फिर बढ़ाकर लाभ दे सकते हैं किसानों को। जो किस्त दो हज़ार रुपये की मिल रही है, इसमें भी सरकार बढ़ोतरी कर सकती है। अब इसमें कितनी बढ़ोतरी आपकी हो सकती है और अगर यह बढ़ोतरी होती है तो किसानों को कब से दो हज़ार रुपये से बढ़कर किस्त मिलना शुरू होगी, तो उसके बारे में भी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। बस आप हमारे साथ बन रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। आप चाहे देश के किसी भी राज्य में क्यों ना रहते हो, अगर आप kisan yojana का लाभ ले रहे हैं तो आप हमारे साथ बन रहेगा। और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को भी आप लाइक कर दें। देखिए, आपको बता दें कि इस योजना में हर साल किसानों के बैंक अकाउंट में दो हज़ार रुपये हर चार महीने के बाद ट्रांसफ़र किए जाते हैं। साथ ही एक साल में छः हज़ार रुपये और तीन किस्तें एक साल में ट्रांसफ़र होती है। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि किसानों को जो पैसा इस बार मिलने जा रहा है वह किसानों के बैंक अकाउंट में दो हज़ार रुपये ट्रांसफ़र होगा या फिर चार हज़ार रुपये सरकार इस बार ट्रांसफ़र करेगी। तो हम आपका यह भी जो डाउट है क्लियर कर देते हैं, फिर आपको उसके बाद बताएंगे कि आपकी जो 17वीं किस्त है जिसका करोड़ों किसान इंतजार कर रहे हैं, वह किसानों के बैंक अकाउंट में कब मिलने वाली है, कब उनके बैंक खाते में यह पैसा ट्रांसफ़र किया जाएगा। यदि आपका कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों के जवाब दिए जाएंगे। देखिए, आपको ज्ञात होगा कि सरकार द्वारा जो सोलहवीं का, सोलहवीं किस्त का पैसा ट्रांसफ़र किया गया था वह 28 फरवरी 2024 को जारी किया गया था।
दोस्तों, प्रधानमंत्री kisan yojana के लाभार्थी जितने भी हैं उनके खाते में दो हज़ार रुपये ट्रांसफ़र 28 फरवरी में सोलहवीं किस्त के कर दिए गए थे, लेकिन 17वीं किस्त किसानों को 2000 मिलेगी या फिर 4000 मिलेगी, चलिए उसकी भी जो आपके डाउट है, जो शंकाएं हैं, उन्हें भी दूर कर देते हैं। देखिए, आपको बता दें कि इससे पहले नवंबर 2023 को kisan samman nidhi yojana की 15वीं किस्त जारी की गई थी। 16वीं किस्त 28 फरवरी में जारी की गई थी, जो कि हम आपको बता चुके हैं। साथ ही साथ प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana द्वारा डीबीटी के माध्यम से किसानों को जारी की गई थी। अब यहाँ पर आपकी 17वीं किस्त कब मिलेगी और दो हज़ार रुपये मिलेंगे, चार हज़ार रुपये मिलेंगे, उसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, अगर आपकी कोई किस्त रुकी हुई है तो हो सकता है कि आपके अकाउंट में सरकार चार हज़ार रुपये फिर इससे बढ़ाकर ट्रांसफ़र कर दें। और जो किसान 17वीं किस्त का इंतजार कर रहे हैं, इनकी जिनकी इस बार 17वीं किस्त आएगी, 16वीं किस्त वह ले चुके हैं, तो उन्हें सरकार इस बार केवल दो हज़ार रुपये ही ट्रांसफ़र करेगी। हालांकि तीन महत्वपूर्ण कार्य भी किसानों को कराने होंगे, उसके बाद ही किसानों के बैंक अकाउंट में पैसा आ पाएगा। सबसे पहला जो कार्य है वह है किसानों के लिए लैंड सीडिंग, जो कि अति महत्वपूर्ण है। अगर किसान यह कार्य नहीं करते हैं तो फिर उन्हें आने वाली किस्त का पैसा नहीं मिल पाएगा। देखिए, kisan yojana के अंतर्गत किसानों को लैंड सीडिंग यानी कि जिसे भू आलेखों का सत्यापन कहा जाता है, उन्हें करवाना होगा। इसमें किसानों को अपनी खेती योग्य भूमि का वेरिफिकेशन और उन्हें लिंक करवाना होगा। ठीक है, इस योजना के अंतर्गत जिस किसान की जमीन दो एकड़ या उससे कम है, दो हेक्टेयर या फिर से उससे कम है, वह ही लाभ ले सकते हैं। बैंक में Aadhaar card, mobile number, email ID और पैन कार्ड जमा होना बहुत ज़रूरी है, अन्यथा आने वाली किस्त से किसान भाई वंचित रह सकते हैं। इस बार किसानों को केवल दो हज़ार रुपये इनकी जो 17वीं किस्त का लाभ लेना चाहते हैं उन्हें दो हज़ार रुपये किस्त मिलेगी। और जिनकी किस्तें रुकी हुई हैं, अगर वह वजह ढूंढ लेते हैं जिस वजह से उनकी किस्त नहीं आई है, तो हो सकता है कि आपकी रुकी हुई किस्त भी ट्रांसफ़र कर जाए अगर आप वह कमी दूर कर लेते हैं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana के अंतर्गत 17वीं किस्त किसानों के खाते में दोस्तों जून महीने में ट्रांसफ़र की जाएगी। हालांकि इसकी कोई आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन काफ़ी ऐसे मीडिया रिपोर्ट है जिनकी जिससे जानकारी मिल रही है कि किसानों को इस बार जून महीने में लाभ मिलने वाला है।
अगर आप यह पीएम किसान केवाईसी बैंक में जाकर केवाईसी और लैंड सीडिंग करा लेंगे तो हो सकता है कि आपको पिछली जो किस्त है, जो अगर आपकी किस्त रुकी हुई है, यानी कि दो हज़ार रुपये सोलहवीं किस्त के और सत्रहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये, इस तरह से आपको दो दो हज़ार रुपये करके चार हज़ार रुपये की जो किस्त है वह किसान के खाते में एक साथ ट्रांसफ़र हो सकती है। अगर किस्त रुकी हुई है तो ही यह लाभ किसानों को एक साथ मिल सकता है, इनकी डबल लाभ मिल सकता है। यदि किसानों का कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, किसान भाइयों के सवालों के जवाब दिए जाएंगे। और हम आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं अपने स्टूडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।